अब एक बार फिर से कनाडा ने भारत के ऊपर एक बड़ा आरोप लगा दिया है। जानेंगे कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो आखिर करना क्या चाहते हैं। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ खुद कनाडा के अंदर बड़ा बवाल मचा हुआ है। इन सब के बीच में क्या भारत की वजह से 22 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है कनाडा को और बौखलाया हुआ है कनाडा। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अध कचरी विद्या दहे, राजा दहे अचेत, ओछे कुल तिरिया दहे, दहे कपास का खेत। कुछ वैसा ही इस वक्त कनाडा के साथ हो रहा है। कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो इस वक्त चारों तरफ से घिरे हुए हैं। स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं, इस तस्वीर में आपको दिख रहे हैं जिनपिंग और जस्टिन ट्रूडो। ये तस्वीर तब की है, 2022 की है, जब शी जिनपिंग भिड़ गए थे जस्टिन ट्रूडो से, या फिर यूं कहें कि अपने गुस्से को काबू नहीं रखा था और जस्टिन ट्रूडो के ऊपर अपना गुस्सा उड़ेल दिया था। कारण क्या था? कारण ये था कि जिनपिंग और जस्टिन ट्रूडो के बीच में कथित तौर पर एक मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग को शी जिनपिंग ने कहा था कि आप हमारे बीच जो बातचीत हुई है उसे आउट नहीं करोगे। लेकिन शी जिनपिंग के ये कहने के बाद भी जस्टिन ट्रूडो ने उस मीटिंग की डिटेल को दुनिया के सामने रख दिया था। बहस इसी चीज को लेकर हुई थी और बौखलाए हुए जिनपिंग ने क्लास लगा दी थी। सिर्फ यहाँ ही नहीं, जस्टिन ट्रूडो की कई सारी चीजें दिख रही हैं जो देश को सही तरीके से संभालने वाली स्थिति में नहीं दिख रहा है। जैसे कि अभी कनाडा ने क्या किया है, अंतर्राष्ट्रीय स्टूडेंट्स के लिए एक लिमिट तय कर दी है। 2023 के लिए इन्होंने कहा है कि सिर्फ हम 35% स्टूडेंट ही बाहर से लेंगे, इससे ज्यादा हम नहीं लेंगे दो सालों के लिए। अब मन में आपके लग रहा होगा कि कनाडा ऐसा क्यों कर रहा है, क्या भारतीयों को सजा देने के लिए कर रहा है? तो आपको बता दूं, यहाँ पे आप गलत हैं। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं, भारत के स्टूडेंट छियासी प्रतिशत तक अब कनाडा नहीं जा रहे हैं और कनाडा नहीं जाने की वजह से कनाडा को एक अच्छा खासा नुकसान हुआ है, करीब 22 बिलियन डॉलर का। तो कनाडा आखिरकार ये इंटरनेशनल स्टूडेंट कैप क्यों लगा रहा है? तो दो मकसद से लगा रहा है। ये जो अभी एक बड़ा लॉस हुआ है, उस लॉस को छिपाने के लिए भी कनाडा लगा रहा है कि देखो हमारी नीतियां खराब नहीं है, हम खुद ही कुछ समस्याओं से जूझ रहे हैं और कुछ चीजें हैं जो कनाडा के अंदर समस्या है।
जैसे कि इतने सारे लोगों को ये बाहर से ले तो आते हैं, लेकिन इनके रहने की सुविधा नहीं है इस वक्त। हाउसिंग को लेकर बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही है, फी को लेकर भी कई सारे प्रदर्शन हो रहे हैं। तो कनाडा ये करना चाहता है कि अपने आर्थिक हालात को सुधारना चाहता है, इसलिए ये टेम्प्रोरी कैप लगाया गया है, इसे टेम्प्रोरी कहा जा रहा है। पर दरअसल कहा यह जा रहा है कि ये टेम्प्रोरी कैप लगा के कनाडा कहीं ना कहीं अपनी उस गलती को छिपाना चाहता है जिसके तहत करीब 22 बिलियन डॉलर का नुकसान कर चुका है भारत के साथ पंगे लेकर। स्क्रीन पर एक शख्स को देख रहे हैं आप, ये द बैंक ऑफ कनाडा है और इनका क्या कहना है, इनका ये कहना है कि सिर्फ खाने के दाम जो बढ़ रहे हैं उसको छोड़ दो और घरों के रेंट वगैरह जो दाम बढ़ रहे हैं उनको छोड़ दो, तो बाद बाकी हमारे यहाँ महंगाई ठीक ठाक काम कर रही है, जो हम फाइट करना चाह रहे हैं वो ठीक ठाक काम कर रही है। ये कहाँ का लॉजिक बनता है। खैर, इन सब के बीच में कनाडा के पीएम की इस वक्त ना बहुत बुरी स्थिति है। यहाँ पर टकर पहुंचे हैं, टकर जो एक जाने माने पत्रकार हैं, और जब ये यहाँ पहुंचे हैं तो ये इनका स्वागत एक बहुत बड़ी भीड़ ने किया और इन्होंने मजाकिया लहजे में ही कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो को गो बैक टू क्यूबा की सलाह दे दी है। दरअसल बात करें इस वक्त कनाडा के अंदर, तो कनाडा के अंदर जस्टिन ट्रूडो की लोकप्रियता बहुत कम हो चुकी है और इसका सबसे बड़ा वजह क्या है, एक तो कनाडा की इकोनॉमी संभाले नहीं संभल रही है। स्क्रीन पर देख सकते हैं आप आर्टिकल, कनाडा की इकोनॉमी सिकुड़ गई है एक दशमलव एक प्रतिशत तक क्वार्टर तीन में, और यहाँ पर महंगाई दर भी है, लेकिन महंगाई दर को ये फिर भी इग्नोर करके चल रहे हैं। दूसरी तरफ बात करें कनाडा के बिजनेस शेयर की, तो यहाँ फॉरेन इन्वेस्टमेंट अभी बहुत कम हो गए हैं और कहीं ना कहीं बिजनेस प्रभावित भी हो रहा है। स्क्रीन पर इस आर्टिकल को देख सकते हैं। कुल मिलाकर कहें तो यहाँ पर कनाडा की स्थिति सही नहीं दिख रही है। स्क्रीन पर देख सकते हैं आप, 2022 में जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बढ़ना शुरू हुआ है, ये लगभग बढ़ता ही चला गया है। बीच में थोड़ा डाउन भी हुआ तो भी ये अपने न्यूनतम स्तर पर नहीं आ सका है। तो कहीं ना कहीं कनाडा के अंदर खुद ही बहुत सारी समस्याएं हैं। ऐसे में कनाडा के पीएम ना एक बार फिर से एक चाल चलना चाहते हैं। क्या चाल चलना चाहते हैं? तो पहले कनाडा के पीएम ये आरोप लगाते थे कि चाइना की हमारे देश के अंदर बहुत घुसपैठ है और इसको लेकर कनाडा के पीएम ने पचासी चाइनीज रिसर्च ग्रुप के ऊपर एक बैन भी लगा दिया था, नाम भी इनका उजागर कर दिया था, जो नेशनल सिक्योरिटी के लिए एक बड़ा खतरा बताए जा रहे थे। पर अब यहाँ पर लगता है भारत से एक बार फिर पंगे लेने के मोड में है कनाडा। भारत और कनाडा के बीच राजनयिक विवाद अब नया चरण में पहुंच गया है। इस बार कनाडा ने भारत पर एक नया आरोप लगाया है। खालिस्तानी आतंकी की हत्या का ठीकरा भारत पर फोड़ने के बाद कनाडा की जस्टिन ट्रूडो सरकार ने हिंदुस्तान पर चुनावों में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया है। कनाडाई सरकार का मानना है कि भारत ने उसके आम चुनावों में हस्तक्षेप किया है। अब वहां का जांच आयोग इस मामले की पड़ताल करना चाहता है। अब कनाडा का फॉरेन इंटरफेरेंस कमीशन कथित तौर पर चुनाव को प्रभावित करने की भारत की कोशिश से जुड़ी जांच करना चाहता है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार विदेशी हस्तक्षेप की देश की सार्वजनिक जांच इस बात की जांच करेगी कि भारत ने 2019-2021 में ओटावा के राष्ट्रीय चुनावों में हस्तक्षेप किया था या नहीं किया था। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने मीडिया में खुफिया दस्तावेज लीक होने के बाद जांच शुरू की थी। इन दस्तावेजों में आरोप लगाया गया था कि चीन ने राष्ट्रपति शी जिनपिंग के सरकार के प्रति सहानुभूति रखने वाले उम्मीदवारों का समर्थन करके कनाडा के चुनावों में हस्तक्षेप किया था। जांच की शुरुआती सार्वजनिक सुनवाई अगले सप्ताह शुरू होने वाली है। आपको बता दें कि ये वही कमीशन है जिसे साल 2019-2021 में चीन रूस के लिए भी ऐसा ही कहा गया था। वैसे आपको बता दें कि अब भारत और ईरान के ऊपर भी आरोप लगाया जा रहा है कि इन लोगों ने भी हमारे यहाँ चुनावों को प्रभावित करने का काम किया है। अब ऐसा लग रहा है जैसे कनाडा के जो पीएम हैं वो खुद ही इस वक्त परेशान हैं, उन्हें समझ में नहीं आ रहा है तो अपना ठीकरा किसी के भी ऊपर फोड़ रहे हैं, क्योंकि अभी कोर्ट भी उनके खिलाफ ही नजर आ रही है। जो निर्णय उन्होंने लिए हैं उसे देखकर यही लग रहा है कि कनाडा के पीएम को अब अपने चुनाव में सिंहासन डोलते हुए नजर आ रहे हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।